सीरियल मंगल लक्षमी में तूट गई है मंगल और लक्षमी आपको बता दें कि शादी ठीक हो गई थी लड़को वालों को सब कुछ पसंद था लक्षमी में सब सचाई मंगल ने बताई थी कि लक्षमी कितनी पढ़ी है लक्षमी क्या करती है क्या कुछ उसे आता है यहाँ सब कुछ ठीक था रोका का दिन भी आ गया लक्षमी यहां सर्धशकर तयार है घर में सारे गेस्ट पहुँच चुके हैं आपको बताते चले कि सारे गेस्ट इंतजार कर रहे हैं कि लड़के वाले आएंगे लेकिन यहां पर लड़को वालों का कोई पतान नहीं है यहां पर तेश शाम से रात हो गई लेकिन लड़के वाले नहीं आए गेस्ट भी चले गए यहां पर अब आदित जो है वो उल्टी सीधी बाते करने लगता है और कहता है कि जरूर तुम लोगों ने लड़को वालों को सब कुछ सही नहीं बताया होगा यह बताया ही नहीं होगा कि लड़की दस भी पासे केवल यहां पर आपको बता दे कि आदित ये भी कहता है कि उतने बड़े घर का लड़का आखिर लक्षमी से क्यों शादी करेगा कुछ न कुछ उन्हें पता जरूर चल गया होगा यहां पर मंगल कहती है कि हमने सब कुछ सच बता दिया था और सब क क्योंकि उसकी भी बेजती हुई है अब देखना दिल्चस्प यह है कि अपनी बहन लक्षमी को किस तरीके से मंगल होसला देती है क्योंकि यहां पर कार्टिक को भी बहुत खराब लग रहा है हो नहों आने वाले समय में आप सभी देखेंगे कि कैसे लक्षमी और कार्टिक यह दोनों एक होने वाले हैं इन दोनों को शादी करनी पड़ीगी ऐसा situation ऐसा twist आएगा शो में कि आपको इन दोनों की शादी का बड़ा twist देखने को मिलेगा